अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफ़ैल है और आज हम सीखने वाले हैं कि क्या polynomial polynomial regression क्या होती है। ठीक है, तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, machine learning के लिए हमें यूज़ करना है। और उससे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि यहाँ पे ना कॉर्नर के ऊपर यहाँ पे करके आपको ना एक लिंक शो हो रहा होगा, उस पर क्लिक करें और पूरी Python की playlist देखें, देन आपको समझ आएगी कि हम कहाँ पे क्या-क्या कर रहे हैं। अभी polynomial regression को स्टार्ट करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको बता दूं कि जब अगर आपने वीडियो स्टार्ट से अभी देखना शुरू किया तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखें कि स्टार्टेड वॉचिंग, ताकि मुझे अंदाज़ा हो कि कौन-कौन बंदा कैसे कैसे कब कब देख रहा है। <clears throat> तो polynomial regression स्टार्ट करते हैं। Polynomial regression होती है, जैसे कि बहुत सारे मैथमेटिशियंस को पता है कि पोलिनोम में हम स्क्वायर्स लेते हैं डिफरेंट चीज़ों का, लेकिन हम इसको कैसे देखेंगे। हमने पहले देखी है लीनियर रिग्रेशन, ठीक है। लीनियर रिग्रेशन में हमने क्या क्या किया है जनाब, हमने लीनियर रिग्रेशन में एक्स और वाई पे दो पॉइंट्स रखे और उसकी एक लीनियर लाइन ड्रॉ की, ये वाली, ठीक है, बेस्ड ऑन द पॉइंट्स। और इस लाइन का ड्रॉ करने का ये मकसद था कि ये एरर इसकी मिनिमाइज हो, और इससे फिर हमने एक इक्वेशन बनाई, ठीक है। इक्वेशन को बनाने के बाद हमने इसे लीनियर रिग्रेशन बोला। फिर मल्टीपल लीनियर रिग्रेशन में हमने तीन एक्सिस रखे, एक्स वाई एंड जी, जिसमें इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स हम ज़्यादा रख सकते थे, और मल्टीपल लीनियर रिग्रेशन हमने ड्रॉ की थी, ठीक है। अब पॉलिनोमियल क्या होता है, पॉलिनोमियल भी आप ये समझ लें कि लीनियर रिग्रेशन है, लेकिन ये एक लाइन में लीनियर चल रही होती है। इसकी इंक्रीमेंट किसी भी एक पैरामीटर की एक्स की बेस पे वाई की, या इन दोनों का रिलेशन इस तरीके से होता है कि पॉइंट्स यहाँ से स्टार्ट होते हैं एंड बढ़ते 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 ना इस तरह जाते हैं, ठीक है। जैसे urdu में रे होती है ना, रॉ जिसे बोलते हैं, लाइक दिस, ये वाली रॉ देख लें तो ये वो वाली रॉ है, रे, रे जिसको बोलते हैं, ठीक है, जिसको हम, अ, मतलब बहुत सारे लोग जो हैं डिफरेंट urdu की लफ्ज़ों में यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल राह, गुज़र, राहें, ठीक है। अगर आप रे को थोड़ा सा इस तरह मेरे स्टाइल से लिख दें तो ये पॉलिनोमियल हो जाएगी। तो अभी आपको पॉलिनोमियल याद रखना इजी रहेगा। अब बहुत सारे लोग हैं जो रा से बहुत सारे लफ्ज़ बना सकते हैं, प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। अब आप यहाँ पे देखें कि polynomial regression क्या होता है कि इस डेटा पे अगर हम कोई इस तरह की लाइन फिट करते हैं तो वो तो ठीक नहीं है, अगर हम इस तरह की करते हैं वो भी ठीक नहीं है। तो हमें क्या क्या करना होता है, पॉइंट्स के इक्वली लाइन ड्रॉ करनी होती है। अगर हम इक्वेशंस को देखें तो लीनियर रिग्रेशन में हमने ये वाली इक्वेशन बनाई थी, क्योंकि हमने इसमें लीनियर एक लाइन ड्रॉ की थी बेस्ड ऑन द पॉइंट्स जो इसके इर्द गिर्द हैं, ठीक है। और इस लाइन से एक इक्वेशन हमारे पास आई थी जिससे हम प्रिडिक्ट कर रहे थे ये वाली इक्वेशन। फिर हमने मल्टीपल लीनियर रिग्रेशन में तीन एक्सेस कर रही है एक्स वाई एंड जी, और फिर यहाँ पे पॉइंट बनाने के बाद हमने एक लाइन ड्रॉ की थी, ठीक है, और इससे हमने एक इक्वेशन ड्राइव की थी कि जिससे हम शो कर सकते हैं कि अगर कोई प्रिडिक्शन करनी है। सिमिलर हेयर कि यहाँ पे भी एक इक्वेशन है y is equal to B naught B one x B two x square, फिर बी थ्री एक्स स्क्वेयर, इस तरीके से स्क्वेयर चलते रहते हैं। अब मेरा क्वेश्चन आपसे है, आपने क्या करना है, इसको चेक करना है इस इक्वेशन को और बताना है कि यहाँ पे स्क्वेयर आना है कि नहीं आना, क्या ये मैंने इक्वेशन ठीक लिखी है या नहीं लिखी है। बाकी आपको कांस्टेंट और स्लोप का पता है, मैं इन चीज़ों में ज़्यादा नहीं पढ़ने वाला। लेकिन मल्टीपल लीनियर रिग्रेशन में जो एक चीज़ मज़े की होती है ना, सॉरी Polynomial Regression में, अब मुझे बताइएगा कि मैंने पॉलिनोमियल की जगह क्या बोला ऑडियो मैसेज में। ये एक पॉइंट है, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, इस तरह पॉइंट्स लगते रहते हैं और ये आ जाती है। मैंने आपको बताया कि अगर हम इसकी लाइन थोड़ी सी टेढ़ी लगाएंगे, मतलब इस तरह लगाएंगे, तो ये भी लाइन ठीक नहीं है। अगर हम इसकी लाइन को इस तरह लगाएं तो ये भी लाइन ठीक नहीं है। तो हमें क्या करना है, हमें असल में इसके पूरे ऊपर से ऐसे लाइन इसके बराबर से गुजारनी है। क्यों? क्योंकि हमने एरर्स को कम करना होता है। कौन सी? रेजिडुअल एरर को, रेजिडुअल एब्सोल्यूट एरर और एमएसई और जो भी चीज़ें हैं उनको हमने कम करना होता है, ठीक है। तो आपने क्या करना है, ये वाली लाइन को इस तरह ड्रॉ करेंगे तो ये मल-, अ, पॉलिनोमियल इक्वेशन आ जाएगी। मल्टीपल बार बार मैं बोली जा रहा हूँ, पॉलिनोमियल आ जाएगी हमारे पास इक्वेशन, जिससे हम फिर प्रेडिक्शन कर सकते हैं। सिंपल क्या है यार, यहाँ पे बी नॉट है, बी वन है और हमने एक्स का स्क्वायर ले जाना है। मतलब ये कि अगर ये दो पॉइंट है, ये चार पे होगा, ये छः पे, आठ, दस, बारह, लेकिन ये बढ़ रहा है एक लीनियरली। लेकिन आपने करना क्या है असल में, आप हर चीज़ का आगे स्क्वायर लिए जा रहे हैं। नहीं समझ आ रही तो विकीपीडिया पे देख लीजिएगा। बहरहाल इक्वेशन को याद करने की स्टेज पे आपको ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ स्ट्रेटजी का पता होना चाहिए कि पॉलिनोमियल इक्वेशन में हम इस तरीके से पॉलिनोम ड्रॉ करते हैं, ठीक है, एक कर्व ड्रॉ करते हैं, linear pattern but with curve. क्या है, ये भी लीनियर है, ये भी लीनियर ही है क्योंकि ये इसी तरह बढ़ रहा है जहाँ पे, जहाँ से स्टार्ट हुआ है, ठीक है, लेकिन विद कर्व है। अब हम स्टार्ट करते हैं देखना कि इसको हमने Python के ऊपर किस तरीके से ड्रॉ करना है, ठीक है। तो मैं आपको सिंपल सी बात बताता हूँ। सबसे पहले हमने देखना है कि बैड फिट क्या है। ये मैंने एक इंपोर्ट की लाइब्रेरी नमपाई की, मैं सारी आउटपुट्स क्लियर कर देता हूँ ताकि आपको आसानी रहे। सबसे पहले मैंने एक नई बनाई पॉलिनोमियल की रिग्रेशन की जुपिटर नोटबुक के अंदर वी एस कोड को यूज़ करते हुए एक फ़ाइल। आपने क्या करना है, यहाँ पे सिंपली उसके ऊपर बैड फिट की एक एग्जांपल हम देखते हैं, ठीक है, कैसे इंपोर्ट नमपाई किया, मैटप्लॉटलिब किया, ये दोनों को इंपोर्ट करने के बाद ये देखिए हमने एक्स से क्या बनाया, यहाँ पे ये लिस्ट है, टुपल है, क्या है मुझे बताएं प्लीज़, अब आएगी समझ आपको। देन वाई से क्या बनाया वो मुझे बताएं कमेंट सेक्शन में। फिर हमने क्या किया, एक मॉडल ड्रॉ किया, ठीक है, लेट्स सी मॉडल क्या था, numpy dot poly one dimensional polynomial, हमने वन डायमेंशनल लाइन बनाई, नमपाई डॉट पॉलीफिट, हमने यहाँ पे एस के लर्न यूज़ करने के बजाय नमपाई को यूज़ किया पोलिनोमियल लाइन को ड्रॉ करने के लिए। कैसे, लेट्स सी, एक्स को दिया यहाँ पे और वाई को दिया और थ्री डिग्री की हमने लाइन ड्रॉ की। अब थ्री डिग्री क्या होती है मुझे ज़रूर बताइएगा, मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ कि कमेंट सेक्शन में बताना है, वहाँ पे बता दें, मुझे भेजेंगे तो मुझे पता चल जाएगा। फिर हमने एक लाइन ड्रॉ की इन पॉइंट्स के ऊपर, ठीक है, वो कैसे करनी है वो भी देखते हैं। और उसका हमने सिंपली ये लिख दिया कि नमपाई लाइन स्पेस ड्रॉ करे दो नम-, दो से लेके नाइन्टी फाइव तक और हंड्रेड परसेंट डेटा पे। लेट्स सी, ये देखें, फिर हमने प्लॉट किया एक्स वाई को, उससे हमें स्कैटर्स आ गए। प्लॉट हमने लाइन की, लाइन जो ये वाले हमने आर्गूमेंट्स दिए हुए थे वो लाइन ड्रॉ की। आप ये देखें यहाँ से दो से स्टार्ट होती है लाइन और एंड पे नाइन्टी फाइव पे जा रही है। अगर मैं इसको स्टार्ट कर लूँ पाँच से तो क्या होगा, ये देखें पाँच से स्टार्ट हुई है, आगे चलेगी लाइन। तो आपने क्या करना है, मिनिमम वैल्यू से स्टार्ट करनी है, वन से कर लें। ये सिर्फ आपको एग्जांपल दिखाने के लिए कि ये वाली हमारे पास इस तरीके से लाइन आ गई। अब देखें ये लाइन तो हमारे पास आ गई, but this is not actually representing the scatter plot, ठीक है, क्योंकि ये बीच में से लाइन गुजर गई, इसके साथ बहुत ज़्यादा एरर है, इसके साथ भी और इसके साथ भी। नाउ अगर हम इसका आर स्क्वायर चेक करें ना, R, R square score check करें तो इसका बहुत कम आएगा, ठीक है। ये वही मॉडल है जो मैंने ऊपर फिट किया था, ठीक है, सेम इसको मैं यहाँ पे रन कर रहा हूँ। तो जनाब अली देखें वहाँ पे इसे मैंने माई मॉडल कह दिया था, यहाँ पे इसे मॉडल कह दिया, तो इसको रन किया तो आप देखें आर स्क्वायर हमारे पास क्या आया, पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो नाइन, बहुत कम। That means the accuracy score या इसका जो रिलेशन है दोनों पैरामीटर्स का जो एक्स और वाई पे हैं, they are not really into one and other, ठीक है। तो ये बैड फिट की एग्जांपल है, इस वजह से पोलिनोमियल इस तरीके से हमने ड्रॉ नहीं करनी। जब डाटा हमारा ऐसा होगा हम मॉडल कोई और यूज़ करेंगे। पॉलिनोमियल कब यूज़ होना है, जब हमने फॉर एग्जांपल ये वाली लाइन ड्रॉ करनी है इस डाटा पे। ये डाटा है हमारे पास, एक्स और वाई को मैंने ड्रॉ किया एंड देन मैं इस पर लाइन ड्रॉ करता हूँ, ठीक है। अगर आपको ये इसकी समझ आए तो मैं बता देता हूँ। इंपोर्ट की मैंने पी एल टी को, एक्स और वाई की दो लिस्ट बनाई और उनको प्लॉट कर दिया, दैट्स इट। ये मेरे पास पॉइंट्स आ गए, मैंने अपने मद्देनज़र रखते हुए बनाई कि पॉइंट जो है यहाँ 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 पे आए, ठीक है। फिर देन मैंने क्या किया, ड्रॉ किया लाइन को नमपाई को बनाने के बाद, पी एल टी को बुलाने के बाद, ये वही चीज़ें हैं सारी, मॉडल, लाइन और ये पूरा प्लॉट, मतलब पीछे वाला पूरा स्क्रिप्ट प्लस मैंने माई लाइन इसमें ऐड कर दिया। तो ये देखें ये लाइन आ गई। अब यहाँ पे भी वन से ट्वेंटी टू तक मैंने इसको बनाया और हंड्रेड डाटा दिया है। अगर मैं यहाँ पे इसको फोर्टी दे दूँ वाई एक्सिस, इमेजिन कहाँ गई लाइन, हंड्रेड फिफ्टी हंड्रेड देखा यहाँ पे हमारे पास अब एरर आ रही है। लेट मी सी के मसला कहाँ पे है। मैंने इसको माई लाइन बोला है और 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 ठीक हो गया। अब देखते हैं कि ये क्या चीज़ है लाइन स्पेस के साथ। ये देखिए अभी मैंने इसमें माउस को होवर किया, नाउ यू कैन सी कि कौन सी चीज़ क्या शो करवा रही है, ठीक है। Now you can actually find कि हमने यहाँ पे जो चीज़ लिखी है ये किस चीज़ को शो कर रही है। Now you have to tell me and find the what is this hundred. ये तो मुझे समझ आ गई। अब एक पहला लिमिट है और दूसरी लास्ट वाली लिमिट है, ये हंड्रेड क्या है, ठीक है। इसके बाद हमने माई लाइन जो है उसको ड्रॉ कर दिया। तो ये पॉलिनोमियल इस तरीके से भी हो सकती है, ठीक है। जो दूसरा तरीका है वो भी मैंने आपको बताया हो सकती है, डिफरेंट किस्म की पॉलिनोमियल्स होती हैं। अब इसकी आर स्क्वायर वैल्यू चेक करें तो ये लाइन बेस्ट फिट लाइन है। क्यों? क्योंकि इसका आर स्क्वायर वैल्यू हमारे पास 94 आ गया। तो अगर हमारे पास ये वाली लाइन होती तो इसका आर स्क्वायर खुद ही कम होना था, क्योंकि एक्स और वाई के जो ये प्लॉट्स हमने ड्रॉ किए हैं, स्कैटर्स, स्कैटर पॉइंट्स ड्रॉ किए हैं, वो एक दूसरे के साथ मैच ही नहीं कर रहे। ये बेस्ट फिट लाइन नहीं है। बेस्ट फिट क्या होती है कि यहाँ से ऐसे आती, घूम घुमा के फिर फिटिंग होती है इसकी, ठीक हो गया। सॉरी यार, वो मेरी ना दाल मैंने पकने रखी हुई थी, वो <laughs> मुझे लगा कि वो गिर गई है। खैर, अब मुझे आपने बताना है कि मैं उठ के कहाँ पे गया और मैं क्या कर रहा था। That's actually the tricky point in this video. तो यहाँ पे आर स्क्वायर की वैल्यू हम जब देखते हैं तो ये देखिए पॉइंट नाइन फोर है, दैट मीन्स नाइन्टी फोर परसेंट, परसेंट इसका रिलेशनशिप है, ठीक है। वन के करीब करीब हो तो ज़्यादा होता है, दैट मीन्स कि ये लाइन बेस्ट फिट है, ठीक है। इसको ड्रॉ हमने कैसे करना है वो मैंने आपको बता दिया इसके, इसके थ्रू, पोली वन डायमेंशन लाइन के थ्रू, बेस्ड ऑन जो बेस्ट फिट लाइन है, ठीक है। अब आप ये देखें कि ये जो थ्री है ये क्या चीज़ है and what's going on in this model, ठीक है। इस डिग्री को या क्या चीज़ है यहाँ पे लिखी हुई इसको मुझे आपने बताना है। नेक्स्ट चलते हैं प्रेडिक्शन। अब इससे करते हैं, हमने वही नमपाई की लाइब्रेरी जो है उसे इंपोर्ट किया, देन एस के लर्न की आर स्क्वायर को इंपोर्ट किया। ये प्रेडिक्शन नहीं है, sorry, but we will see कि यहाँ पे स्पीड को हम अगर या कोई भी चीज़ इसको प्रेडिक्ट, प्रेडिक्शन को करें, मैं कह रहा हूँ कि इसकी स्पीड को हम शो कर रहे हैं बेस्ड ऑन दिस थिंग। ये कोई एक वैल्यू है उससे हम स्पीड को शो कर रहे हैं। अगर एटीन लिखता हूँ तो उसकी प्रेडिक्शन नाइन्टी टू आ रही है, ठीक है, based on the polynomial line. Thirty nine लिखता हूँ तो इसकी माइनस समथिंग आ रही है, ठीक है। फोर्टी लिखता हूँ तो इसकी माइनस ट्वेंटी एट आ रही है, ठीक है। वन लिखता हूँ तो इसकी नाइन्टी नाइन आ रही है। एटीन लिखता हूँ तो ये देखें नाइन्टी टू। तो इस तरीके से आप एस के लर्न लाइब्रेरी को यूज़ करने के बाद आर स्क्वायर की वैल्यू को इंपोर्ट कर सकते हैं, but on the other hand आप नमपाई को भी यूज़ कर सकते हैं मॉडल को प्रेडिक्ट करवाने के लिए। अब समझ आई, NumPy library can also work as a resource for our machine learning algorithm. यहाँ तक तो आपको समझ आ गई।
समझ आ गया तो कमेंट सेक्शन में लिखें यस एवरीथिंग इज़ क्लियर, और टाइम स्टैम्प लगाना ना भूला करें जब भी आप कमेंट कर रहे हो। Now the next thing is, अब हैंड्स ऑन एग्जांपल पे चलते हैं। हमने क्या करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट एग्जांपल है और बड़े लोग इसे जो हैं वो मेंशन करते हैं डिफरेंट जगहों पे। मैं भी इसको मेंशन करूँगा और आपको बताता हूँ कि ये क्या चीज़ है। इंपोर्ट नमपाई एज एन पी कर ली, मैटप्लॉटलिब कर ली, पांडास कर ली। अब आप, आपको पता है इस बात का कि आप C S V file data set जो है ऑनलाइन किसी लिंक से भी डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपका कोई ऑनलाइन लिंक है ना जहाँ पे किसी ने डाटा दिया हुआ किसी ने, तो आप क्या करें, P D dot read C S V and comma के अंदर ना बजाय नाम देने के उसका आप यू आर एल लिंक भी दे सकते हैं। तो ये मैं Amazon, A W S dot com public game lab fun से ये डाटा है, ठीक है, इसको हम देख रहे हैं और इसमें सैलरीज और पोजीशन के हिसाब से डेटा है। तो एक्स और वाई को हम चेक कर लेते हैं डेटा सेट के अंदर, ठीक हो गया। अब देखें अगर मैं इसको कंट्रोल एंटर करता हूँ या शिफ्ट एंटर करता हूँ सॉरी, तो मेरे पास एक्स वाई भी आ गया और डाटा भी इंपोर्ट हो गया। But the thing is I don't know कि इस डेटा में क्या है। मैं यहाँ पे डेटा सेट डॉट हेड करता हूँ, लेट्स सी क्या आता है हमारे पास। तो ये है जी इसका data, position level and then salary. Now we will actually predict, हम क्या कर रहे हैं, पहले दो कॉलम्स को हमने एक्स पे ले लिया इनपुट में और वाई हम आप प्रिडिक्ट कर रहे हैं। लेट्स सी अब नेक्स्ट क्या होता है। अब हम करते हैं जनाब ट्रेन टेस्ट स्प्लिट, ठीक है, वही 20% पे मैंने कर लिया और 80% को डाटा ले लिया। ये आप सबको पता है, मैं इस पर ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करूँगा आपका। मैंने इसको कर लिया, स्प्लिट करके चेक कर लिया। फिर fitting linear regression line to the data set, हमने लीनियर रिग्रेशन मॉडल को इंपोर्ट करना है, ठीक है, एस के लर्न मॉडल से, एंड देन उसको फिट करना है। फिर लीनियर रिग्रेशन की फिटिंग करनी है एक्स और वाई पे। उसका क्या मकसद है, लेट्स सी। अब विजुलाइज करने के लिए मैं यहाँ पे बजाय इसके कि मैं ये प्लॉट सारा कुछ लिखता, मैंने ये सारी चीज़ों को एक फंक्शन में रख लिया जिसका नाम लिखा है विज लीनियर, ठीक है। कभी भी किसी भी चीज़ पे विज लीनियर लगाऊंगा based on X and Y बनाने के, तो हमारे पास ये वाली इस तरीके से लीनियर लाइन आ जाएगी। अब आप देखें कि ये लीनियर लाइन तो है, ठीक है, लीनियर रिग्रेशन में ये ट्रुथ है कि ब्लफ है, मतलब, मतलब पोजीशन लेवल की बेस पे आपकी सैलरी बढ़ती है, कैसे बढ़ती है। यहाँ पे डिग्री जो है ना, कितनी सैलरी किस पॉइंट पे कैसे बढ़ रही है वो डिफरेंट है। तो हमें एक पोलिनोम ड्रॉ, ड्रॉ करना पड़ेगा यहाँ पे और उसकी इक्वेशन को चेक करना पड़ेगा। उसके लिए हम क्या करते हैं, फिट करते हैं polynomial regression to the data set. बजाय लीनियर रिग्रेशन के सेम लीनियर रिग्रेशन की तरह हम यहाँ पे polynomial regression जो है प्री प्रोसेसिंग में लेंगे पोलिनोम फीचर में, और यहाँ पे polynomial regression में फीचर्स में हम डिग्री ले रहे हैं। डिग्री क्या चीज़ है, अगेन मैंने आपको एनपी वाले डेटा सेट में बताया, you have to look into it, ठीक है। फिर एक्स पोली, और हमने फिर इसको फिट किया ट्रांसफॉर्म करने के बाद एक्स पे। यहाँ पे आपने मॉडल डॉट फिट नहीं करना, या हमने क्या करना है, फिट करना है अंडरस्कोर ट्रांसफॉर्म करने के बाद ये वाला फंक्शन लगाना है एक्स के ऊपर, मतलब एक्स को हमने पोली में कन्वर्ट करना है, पॉलिनोमियल में, ठीक है। तो एक्स पॉली यहाँ पे इसका एक आर्गूमेंट बन गया।
वेरिएबल हमारा। फिर Polynomial Regression को हमने ये लगाया और इसको हमने एक्स पोली एंड वाई पे करना है। मतलब क्या किया हमने यहाँ पे एक्स डेटा सेट को पोलिनोमियल डेटा सेट में कन्वर्ट कर लिया, ठीक है, डिग्रीज देने के बाद, ये डिग्रीज के फंक्शन के बाद। अब आप क्या कर रहे हैं, पोलिनोमियल डेटा और वाई को आप मॉडल फिट करेंगे इस पे, ठीक है, बजाय इसके जो आपने यहाँ पे एक्स एंड वाई पे किया था ना, ये देखें एक्स एंड वाई पे आपने सिर्फ एक्स को ट्रांसफॉर्म करना है पोलिनोमियल में। क्यों, अभी देख लेते हैं। जब मैं अगेन इस पे ये वाली लाइन ड्रा करता हूँ, ये देखें ऑटोमेटिकली उससे बेस्ट फिट लाइन आ जाएगी हमें। दैट मीन्स कि पोलिनोमियल में और कुछ नहीं है, हमने सिर्फ एक्स को ट्रांसफॉर्म करना है। और एक्स को ट्रांसफॉर्म कैसे करना है, मैंने आपको इक्वेशन में बताया था कि हम एक्स का स्क्वायर लेते जाते हैं अगली डिफरेंट जगहों पे, स्लोप डिफरेंट हो जाती है और एक्स का स्क्वायर होता जाता है, ठीक है। तो यही सिंपल पोलिनोमियल का रूल है कि आप क्या करते हैं, अगर पोलिनोमियल की आप इक्वेशन देखें, पोलिनोमियल इक्वेशन रिग्रेशन में, तो आपको पता चलता है कि beta naught plus beta one x square beta two x square, इस तरह चलता है सारा कुछ, ठीक है। तो इसी वजह से मैंने आपको कहा कि इसकी इक्वेशन ज़रूर देखें। तो आपका देखें लीनियर रिग्रेशन और Polynomial Regression में सिर्फ एक फ़र्क है कि एक्स डिफरेंट है, तो क्यों ना हम एक्स को ट्रांसफॉर्म करके और किससे ट्रांसफॉर्म करना है, हमने पोलिनोमियल फीचर से करना है। अब यहाँ पे आप एक चीज़ नोट करें कि हमने पोली रिग्रेशन पोलिनोमियल फीचर जो है ना उसको ट्रांसफॉर्म करने के लिए पहले यूज़ किया, फिर हमने उसको फिट किया, ठीक है। दो स्टेप आ गए इसमें, बजाय इसके कि हम अकेला जो फिट करते थे। नाउ द थिंग इज, जब हम इसको ड्रॉ करते हैं तो हमारे पास इस तरह लाइन आ जाती है। अब लाइन को ज़ाहिर बात है हम प्रेडिक्शन के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। हम यहाँ पे अगर इसकी प्रेडिक्शन करें 11 से, ठीक है, पोजीशन लेवल और सैलरी की रिक्वायरमेंट के लिए 11 से अगर हम प्रेडिक्शन करें तो हम यहाँ पे predict, let me see, predict linear, और यहाँ पे अगर प्रेडिक्ट पोलिनोमियल करें 11 के साथ ही, आप देखें किसी का 11 साल का एक्सपीरियंस है, मैंने प्रेडिक्ट लीनियर किया, फिर मैंने प्रेडिक्ट किया Polynomial Regression के साथ। आपको क्या लगता है कि इसमें फ़र्क आएगा? वीडियो को पॉज करें और मुझे बताएं कि इसमें फ़र्क आएगा दोनों में या सेम होंगी। क्यों? क्योंकि एक की लाइन बेस्ट वाली ये वाली है, इसकी प्रेडिक्शन डिफरेंट होनी चाहिए और इसकी डिफरेंट होनी चाहिए और इसकी मोर एक्यूरेट होनी चाहिए। लेट्स सी, आप देखें जनाब अली यहाँ पे 11 के साथ लीनियर से किया, फिर यहाँ से पोली Polynomial Regression से हमने फिट किया 11 को। आप देखें कि यहाँ पे प्रेडिक्ट के बाद हमने इसको फिट ट्रांसफॉर्म किया, जो एक्स को हम ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं, तो प्रेडिक्शन के लिए हमें इसको ट्रांसफॉर्म करना होगा। ये दोनों सेल मैं रन करता हूँ, ये वाला भी और ये वाला भी। नाउ मैं देखता हूँ कि डिफरेंस कितना है इसका। लीनियर को मैं पहले ड्रॉ करता हूँ जितना उसका प्रेडिक्शन आई है, फिर पोलिनोमियल की प्रेडिक्शन को ड्रॉ करता हूँ, फिर उनका डिफरेंस ड्रॉ करता हूँ। लेट्स सी कितना है। लुक, पहले का उनहत्तर हज़ार चार नहीं, उनहत्तर हज़ार नहीं, छः लाख चौरानवे हज़ार तीन सौ तैंतीस सैलरी उसकी बनती है, लेकिन असल में प्रेडिक्शन के बाद उसकी सैलरी एक लाख अठहत्तर हज़ार आठ सौ तैंतीस बनती है, बजाय इसके कि उसकी उनहत्तर हज़ार दें। तो इसका मतलब है कि अगर कोई डेटा साइंटिस्ट पागल बैठा हुआ ना एच आर वाले पास, तो उसने कहना इसको यार इसकी सैलरी बनती है उनहत्तर लाख समथिंग, नहीं छः लाख चौरानवे हज़ार चार सौ तैंतीस, उनहत्तर लाख नहीं, अभी मैं पागल कर रहा हूँ। और असल में उसकी सैलरी बनती है सारी एक लाख अठहत्तर हज़ार, पाँच लाख का फ़र्क है। मतलब ये कि अगर आपकी Data Science ख़राब है ना, आप कंपनी को भी नुकसान देने वाले हैं और बहुत सारे लोगों को भी। इस वजह से इन चीज़ों को ज़रूर देखें, Polynomial Regression क्या है और दूसरी रिग्रेशन क्या है, और ज़मीन आसमान का फ़र्क आ रहा है कितना, तकरीबन एक लाख, ये चेक करें, ठीक है, एक लाख का नहीं बल्कि ज़्यादा आना चाहिए ना। इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दह हज़ार लाख, छः लाख चौरानवे हज़ार तीन सौ तैंतीस, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दह हज़ार लाख, दह लाख सत्रह लाख, सॉरी ये एरर पकड़ी गई मेरी अपनी। ये चीज़ होती है जब बंदा जल्दी जल्दी में पढ़ा रहा हो। तो इसका मतलब ये है कि Polynomial Regression में उस बंदे की सैलरी ज़्यादा बनती है, लेकिन आप अगर उसकी कम देंगे ना तो बंदा आप पे पागल हो जाएगा। अगर आपने ये वाली एरर नोट की थी पहले मेरे से तो कमेंट सेक्शन में लिखें। द सेकंड थिंग इज़ कि उसका डिफरेंस दस लाख का डल रहा था तकरीबन। तो देखें अगले बंदे ने रोना ही है ना कि यहाँ पे सैलरी नहीं दे रही, तो आपको अच्छे एम्प्लॉयज़ जाते रहेंगे। तो इसका मतलब है कि अगर डेटा साइंटिस्ट अच्छे हैं ना तो you can actually predict a lot of things better than a normal person. ठीक हो गया। तो ये सारी चीज़ें हैं जनाब, ये आपके सामने मैंने सारे सेल यहाँ पे ड्रॉ किए, and then we can predict actually the polynomial regression like this using NumPy and using जो आपने और लाइब्रेरी यूज़ की है वो नीचे लिखें और साथ में लिखें कि we use these two libraries to figure out polynomial regression with Codanics YouTube channel. अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। टेक केयर एंड अल्लाह निगहबान।